तोड़ी विल ट्राइब मुंगा साग के पकोड़े ये मुंगा साग का पेड़ है इसे सहजन, मौविंगा, सिग्रू और सूर्टी के भी पत्ते कह सकते हो और ये बहुत सॉफ्ट होते हैं और इसे लॉट्स अब बेनिफिट है ये मुंगा साग अजवाइन मंगरेला, जीरा ब्लाक पीपर पाउडर, वेच चिली पाउडर, साल्ट, चॉप्ट क्रिंचिली, चॉप्ट अनियन और ये सब तुम बढ़ा घटा सकते हो तुम्हावे टेज्ट के हिसाब से, पर साल्ट को प्रपोस ने टुकना, मौसम काफी रुमानी है, अच्छी बाइश हो रही है, औ इसमें क्रिस्टी पकोड़े खाने का मज़ा ही अलगे गए, और ये मुंगा साग है, एक मेडिशनल प्रांट है, इसके काफी बेनिफिट है, पर जो मेन बेनिफिट है, ये तुम्हारे लिगमेंट को लेके है, ये लिगमेंट को लांग लास्टिंग बनाता है, बढ़ाप और छोटे-मड़े प्रांचेस तुम जान दे सकते हो, सोके, तन पत्तो को उठाओ, चॉप करो, जेंटली, पूरे काटने की ज़रत नहीं है, सिप हलका हलका जेंटली चाकूच चला दो, करेक्ट कर लो, पैन को चड़ा दो, तन पाकिंग डूटिंस को, मिक्स कर दो, और से अनियंको ब्रेक कर दो, तक थोड़ा कंसिस्टेंट हो जाए, सोके, ज्यादा ब्रेक करने की ज़रत नहीं है, ताकि यह पकड़ो जैसा दिखें, दो चंबच बेशन लो, तो लाज चंबच बेशन लो, फैसे मिक्स करो, ताकि थोड़ा सा, कंसिस्टेंट दिखें, इनिफा बनाना है तो एक प्लेस करके देखो कि बबल्स उठाए यह नहीं अगर इस उके है तो बाकियों को भी प्लेस करते जाओ उनिफॉम इस प्लेसिंग के साथ ताकि वह इवन देख को जाए और यह बहुत इंप्लेसिंग वरना पकाड़े एक की साथ एक उलग जाएंगे और मैं इसमें बल्कुल भी अच्छा नहीं मैं तो कोई कोख ही नहीं हो अज आम नो कुक मुझे बल्कुल भी इसे प्लेस करना नहीं आता पकोड़े की तरह वाँ चलाना भी नहीं आता पिर भी इसे पलटते रो रोल करते रो ताकि एवन लिक कोख हो जाए हो सके तो शैलो डीप करो डीप अवाइट करो और इसे कलम सर्फ करो हाथ मैं विशांक मुझे ऐसे मत गुरो यह कोविंदा वाले कपले और यहापन मेरी माम ने डिसाइट किया है बस सेयर करो सब्सक्राइब करो थैंक्स पूर वाचिंग